Hello guys, welcome back to theuichamp. So आज हम देखने वाले हैं ऐसे कुछ Figma के पाँच और छः प्लगइन्स जो कि आपकी प्रोडक्टिविटी को बूस्ट कर देगा। तो चलिए देखते हैं। इमेज पैलेट जो कि मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हुआ है, तो उसमें क्या होगा कि यदि कोई आप इमेज लगाना चाहे और उसमें से कलर पैलेट जनरेट करना चाहे तो वो अपने आप ही, जैसे ही आप प्लगइन रन करोगे तो अपने आप ही पाँच कलर्स जनरेट करके दे देगा। तो चलिए इसका एग्जाम्पल भी हम एक देख लेते हैं कि ये कैसे वर्क कर सकता है। तो पहले तो मैंने एक इमेज डाल दी, लेट से मैं यहाँ से अनस्प्लैश से कोई भी एक इमेज डाल देता हूँ। ये इमेज आ गई। फिर अभी हमें यहाँ से मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इसमें से कुछ ऐसे कलर्स चाहिए जो मैं अपने डिज़ाइन प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकूँ। तो अभी क्या करेंगे कि जो कि जो भी हमारा वो प्लगइन था, राइट, इमेज पैलेट, उसको हम रन करेंगे तो वो अपने आप ही इसमें से पांच कलर्स निकाल के दे देगा। देखिए ये हो गया हमारा पैलेट पूरा, मतलब कि इसमें से जो अच्छे कलर्स हैं, मतलब जो आप अपने प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकते हैं, वो ऑटोमेटिकली ही जनरेट करके दे देगा। अब हम दूसरा एग्जांपल भी देख लेते हैं साथ ही साथ कि वो यदि मैं कोई मिनिमल या मतलब दो या तीन कलर वाली भी लेता हूँ तो वो कैसे जनरेट करता है। लेट्स से ये एक इमेज आ गई एनिमल की, इसको हम फिर से जाएंगे, फिर जाके इमेज पैलेट में यूज़ करेंगे। ये देखिए ये हो गया पूरा का पूरा कलर पैलेट जनरेट, जो कि ईजीली आपको मिल जाएगा और आप अपने डिज़ाइन प्रोजेक्ट्स में भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हम अभी के लिए डिलीट कर देते हैं। फिर बाद में दूसरा आता है नॉइस, जो कि आप कभी भी कोई यदि ग्राफिक्स या कुछ बनाना चाहे तो उसमें यदि हल्का सा नॉइस ऐड करना चाहेंगे बैकग्राउंड में तो वो इजीली जनरेट हो पाएगा, ना कि आपको गूगल पे जाके सर्च करके लेना पड़ेगा। तो इसका भी हम एग्जांपल एक देख लेते हैं कि लेट से मैंने यहाँ पे एक फ़ाइल लिया, फाइल नहीं, लेट से मैं इसे कैसे जनरेट करते हैं वो ही आपको दिखा देता हूँ। लेट से मैंने यहाँ पे नॉइस एंटर किया, मतलब कि हमने प्लगइन रन किया। हम जैसे ही इन्वर्ट करेंगे तो black and white pixel pixels already अपने आप ही इन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। फिर यहाँ से डेंसिटी हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट भी ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं इसको एज एज it is ही रहने देता हूँ और यहाँ से जैसे ही मैं ऐड नॉइस टू डॉक्यूमेंट करूँगा वो अपने आप ही आ जाएगा और आप जहाँ पे भी ये नॉइस लगाना चाहे वो इजीली लगा सकते हैं, ठीक है जी। फिर बाद में आता है तीसरा, जो कि आउटलाइन टू सिंगल स्ट्रोक, मतलब कि आपका कोई यदि ऑब्जेक्ट वेक्टर में है, राइट, उसको हम यदि स्ट्रोक में, सिंगल स्ट्रोक में कन्वर्ट करना चाहे और उसके बाद में हम स्ट्रोक उसको कन्वर्ट कर सके इजीली, तो वो ये वो ये प्लगइन अपने आप ही करके दे देगा। तो इसका भी हम एक एग्जांपल देख लेंगे।
लेट से मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक आइकन लगा के रखा हुआ है जो कि अभी के लिए वेक्टर में है, मतलब कि वो स्ट्रोक में नहीं है, फील में है, राइट। तो अभी हम क्या करेंगे कि मुझे इसको थोड़ा सा हल्का सा पतला करना है। तो अभी मैं क्या करूँगा कि आउटलाइन टू सिंगल स्ट्रोक जाऊँगा, राइट। फिर उसमें मैं यहाँ पे वन या तो टू जो भी हमें रखना है, जो पिक्सल का स्ट्रोक हमें चाहिए वो मैं डाल दूंगा। मैं लेट से मैं यहाँ पे वन पे डाल रहा हूँ, वन पिक्सल। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा वो ऑटोमेटिकली अपने आप ही स्ट्रोक में आ जाएगा। ये देखिए अभी मैं यहाँ पे इसको यदि बढ़ाऊँगा तो ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा, देख रहे हैं आप। तो ये आपके डिज़ाइन प्रोजेक्ट्स में बहुत ही यूज़फुल होगा जब भी आप कोई यूआई डिज़ाइन बना रहे हैं। अब चौथा आता है कन्वर्टिफाई Figma टू स्केच और एक्सडी। वो हम क्या कर सकते हैं कि हमारी कोई भी यदि Figma फाइल है तो उसको हम स्केच और एक्सडी में इजीली कन्वर्ट कर पाएंगे, फाइल अपने आप ही कन्वर्ट करके दे देगा। तो अभी इसको हम, हम एक फाइल में गए, राइट। तो ये फाइल मुझे यदि कन्वर्ट करना है, मतलब जो ये मेरा पूरा का पूरा डिज़ाइन है उसको हमें कन्वर्ट करना है, तो मैं इसके ऊपर प्लगइन रन करूँगा कन्वर्टिफाई Figma टू स्केच एक्सडी। जैसे ही मैं रन करूँगा ये हो गया हमारा ओपन कन्वर्टिफाई। अब यहाँ पे जो कोई भी ऑप्शन मैं सिलेक्ट करूँगा, मतलब convert to sketch, convert to XD और कन्वर्ट टू आफ्टर इफेक्ट, जो भी मैं कन्वर्ट करूँगा वो अपने आप ही कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही मैं कन्वर्ट करूँगा वो अपने आप ही आपकी फाइल डाउनलोड होके आप दूसरे सॉफ्टवेयर में यूज़ कर सकते हैं, लाइक स्केच और एक्सडी। सो ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला। फिर बाद में आता है ब्लॉब्स। आप यहाँ पे देख रहे हैं कोई भी ऑब्जेक्ट्स के पीछे आप यदि इलस्ट्रेशंस में भी देखेंगे तो ऐसे टाइप्स के ब्लॉब्स हो। तो ये ब्लॉब्स कैसे जनरेट कर सकते हैं, हम इजीली ये प्लगइन के थ्रू जनरेट कर सकते हैं। इसका भी एग्जांपल हम देख लेंगे। लेट से मुझे, अ, ब्लॉब बनाना है, कोई भी इमेज के पीछे लगाना है, तो मैं जैसे ही ब्लॉब प्लगइन रन करूँगा, शिट, जैसे ही मैं ब्लॉब प्लगइन रन करूँगा तो यहाँ पे आपको कॉम्प्लेक्सिटी और कॉन्ट्रास्ट पूछेगा। यदि मैं यहाँ पे कॉम्प्लेक्सिटी लेट से पहले तो फाइव बाय फाइव में ही बना डालते हैं, जो भी उसका डिफ़ॉल्ट है। ये देखिए ये ऑटोमेटिकली ही ब्लॉब आ जाएगा। इसमें अभी आप कलर करेंगे, मतलब कि जो भी आपको, अ, ग्रेडियंट या वगैरह कुछ भी डालना है तो वो आप इजीली डाल पाएंगे। मैं यहाँ पे कोई भी यहाँ पे कलर ले रहा हूँ ताकि आपको दिखे। सी ये हो गया। अब यहाँ पे यदि हम कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाएंगे तो देखिए जैसे ही मैं टेन पे डालता हूँ वो ऑटोमेटिकली उसकी एजिस बढ़ जाएगी और कॉम्प्लेक्सिटी भी बढ़ जाएगी। अब इसको हम कॉपी कर लेंगे ये कलर मैंने कॉपी कर लिया। अभी इसको हम लेट से मैं यहाँ पे ऑरेंज भी डाल चुका हूँ। ये देखिए, ये इजीली आप ब्लॉब्स किसी भी ऑब्जेक्ट्स के पीछे रख सकते हैं। और इसको यदि हमें कुछ कोई दूसरा और भी चाहिए, कॉन्ट्रास्ट घटा के और बढ़ा के कोई भी यदि आपको चाहिए तो ये आपको दे देगा। सी सो ये थे आज के हमारे कुछ ऐसे प्लगइन्स जो कि आपको Figma में प्रोडक्टिविटी बूस्ट करने में काम आएंगे। So if you really like this content then please subscribe to my channel. Thank you very much.